Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग, I hope आप सभी अच्छे होंगे So guys, आज इस रीडिंग में मैं ये देख रही हूँ कि अगर आप अपने पार्टनर के साथ बिल्कुल no contact के situation में हैं मतलब आप दोनों की बीच में काफी अर्से से कोई बातचीत नहीं हो रही है तो इस दोरान इस परसन की आपको लेकर क्या सोच बनी हुई है जैसे कही न कही आप इनके बारे में सोचते रहते हो दिन रात हर पल हर गड़ी क्या ये परसन भी आपको दिन रात हर पल हर गड़ी सोच रही है क्योंकि कई बार ये होता है कि हमारे दिल में बहुत सारी चीजे रह जाती है जो हम चाहते तो है कहना लेकिन कह नहीं पाते लिए और इसी रीजन की वज़े से हमारे दिल और डिमाग में वो इनसान बार बार चलता रहता है तो यही चीजे देखेंगे कि इनके दिल में no contact के दौरान ऐसा क्या चल रहा है जो यह आप से कहना चाह रहे है यह महसूस कर रहे है यह आपको लेकर यह आप कुछ भी महसूस करना इस परसन ने बंद कर दिया है तो यह चीजे देखी जाएंगी ठीकि वीवर्स बस आपको याद रखना होगा देखी रीडिंग जो भी है चैनल पर वो जनरल और एक कलेक्टेव है तो आपको अपने आपको हर एक बात में फिट नहीं करना है बजाए हर एक बात में अपने आपको फिट करने के आपको और लोगों के लिए छोड़ देना है रीडिंग में कोई क्राइटेरियर नहीं बना रही वीवर्स यानि की मैरेट अन्मैरेट लड़का लड़की कोई भी इस रीडिंग को बेज जग होकर देख सकता है इवन इक टाइमलेस रीडिंग है जब भी आपके सामने आ रही है बेज जग होकर देख सकते हैं आपके बस और बस उसी person के ओपर बनाए रखे जिनकी feelings, जिनकी energies आप चालना चाह रहे हैं। गाइट कीजे universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे guide कीजे बताईए। जिनके बारे मेरे viewers चाह रहे हैं उस person की क्या सोच है, please divine, guide कीजे बताईए। इस energy में ये person है, guide कीजे बताईए। I decide to text you but then I just can't, I am over you, I am deeply in love with you, I miss your touch, I miss your smell, and bottom है, I am falling in love with you, okay, confused, एक confusing energies मुझे इस person की sight से viewers दिखाई दे रही है, जैसे एक पल में तो ये person ये चीजे महसूस कर रहे हैं कि आज भी आपसे प्यार करते हैं, आज भी इनके दिल में आपके लिए feelings हैं, जस्बात हैं, आज भी कही न कही दिल वही उसी तरह से धड़कता है, जिस तरह से पहले आज भी दिल जब आपका नाम सुन रहे हैं, आपके बारे में अगर किसी से कोई ख़बर मिल जाती है, तो दिल इनका उसी तरह से जोरो जोरो से धड़कने लगता है, आज भी आपके टच को आप जिस तरह से ने टच करते थे उसे ये मिस कर रहे हैं, आपके smell को जो भी आप मतलब एक होता है ना, बॉडी का एक अपना smell होता है, जब आप किसी के बहुत करीब आते हो, तो उसे आप समझने लगते हो, उससे भी आपको प्यार होने लगता है, उसे आप समझने लगते हो कि ये उसकी smell है, तो वही सभी चीजे यहाँ पर मुझे साफ साफ दिख यानि कि यहाँ पर ऐसा देख पार यू विवास कि ये परसन अभी भी आपको बहुत जादा चाहा रहे हैं, भले ये no contact आप दोनों के बीच में चल रहा है, भले आप लोगों के बीच में situations काफी उलज रही हैं, लेकिन इस उलजी होई situation में भी इस परसन की feelings, इस परसन के आप पर शुरू और आप पर हाकर ही खतम हो रहे हैं, और यही feelings इस परसन को इवन ये एहसास दिला रही है कि भई अभी भी ये आप से deep level पे प्यार तो करते हैं, भले आप से कुछ भी कह रहे हो, लोगों से कुछ भी कह रहे हो, इगनोर करके दिखा रहे हो, अपने आपको strong बनकर दिखा रहे हो, लेकिन इस चीज़े से ये बिल्कुल भी ना नहीं बोल सकते, ये इस चीज़ को ये deny नहीं कर पा रहे हैं कि आप से प्यार करते हैं, और वही feelings वही एहसास इस परसन को विवास आप से बात करने के लिए, आपकी तरफ message send करने के लिए भी इने बोल लेकिन तुरंत ही रोक भी रहे हैं अपने आपको, और यहाँ पर ऐसा कुछ इनकी feelings के साथ दिखाई दे रहा है कि अपने आपको ये thought रख कर रहे हैं कि भई, ये सब over हो गया, मतलब ये जो feelings रख रहे हैं, जो खिचाब ही आपकी तरफ feel कर रहे हैं वो over हो गया है, जब र message नहीं कर रहे हैं, feelings होने की इच्छा होने के बाव विजूद भी आपके तरफ कोई message forward नहीं कर रहे हैं, ऐसा देख बार ही हो, कुछ तो यहाँ पर ऐसा उलज्जा है मामला, जैसे trust issues के मुझे ज़्यादा possibilities देख रहे हैं, या तो यहाँ पर इस person के ऊपर बाहरी influence को ज़् जोपी है, डाली है, जिसके चलते आपके लिए feelings होने के बाव जोपी, अपने आपको इस person को यह convince करवाना पड़ रहे हैं, कि नहीं यह रिष्टा खतम हो गया, over हो गया, या अभी शायद इस रिष्टे में आंगे कुछ हो नहीं पाएगा, तो यह चीज़े यह आपको नह अपने आपको समझा रहे हैं, अपने आपको नहीं समझा पा रहे हैं, और इसलिए बार बार इस टेज को पहाड़े की तरह पढ़ रहे हैं, रटने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन obviously देखो feelings feelings होती हैं, प्यार प्यार होता है, जो इतनी आसानी से ना, खतम नहीं होता, इतनी असानी से कहने मातर से ये चीजे खतम नहीं होती हैं, तो कुछ ऐसा ही scenario मुझे इस person के साथ दिख रहे हैं, कुछ ऐसी energy में दिख रहे हैं, मतलब अपने आपको convince कर रहे हैं, अपने आपको समझा रहे हैं कि नहीं इन्हें आप से प्यार नहीं हैं, जबकि बेंतहा इन्हें आप से प्यार हैं, चलिए और देखते हैं, गाइड की जो बताइए, मेरी विवर्ज के person करन्ट में किस energy में हैं, गाइड की जो बताइए, rewind, time, realizations, runner and chaser, past memories, move on, and bottom है आपका heartbreak, देखे, विवर्ज यहाँ पर यह चीजे तो हैं कि यह person होना हो जितना जादा आपको आपसे जुड़े हुए पलों को उन यादों को याद कर रहे हैं ना, उतना जादा यह प्यादा हैं, परसन आपके साथ के रिष्टे को, इसके एहसास को, इससे जुड़े जस्बात को realize कर रहे हैं, कि यह अभी भी इस रिष्टे से जुड़े हुए हैं, भले यह इस चीज का धिंडोरा पीट रहे हो, इस चीज के लिए यह चारों तरफ पूरी तरह से announcement क्यों ना कर रहे हो, क कि हाँ यह आप से अभी भी दूर नहीं हो पाए, फिजिकली तोर पर भले इन्होंने आप से अपने आपको कितना ही दूर क्यों ना कर लिया हो, जगा बदल लियो, जॉब बदल लियो, या अपनी सोच तक बदलने में इन्होंने कोई कसर ना छोड़ी हो, लेकि फिर भी व बेचैन होने लगता है कि मतलब आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आप इन से कितनी दूर हो चुके हो, आप इनके पास आओगे या नहीं आओगे, मतलब ऐसा देख पा रही हूँ, जैसे कि कोई तो ऐसी बात है, जिसके चलते ये परसन इतनी फीलिंग्स, इतनी इमोशन होने के बाब जूद भी ना, इस रिष्टे को जबड़ दस्ती अपने आपको ये कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं, कि ये खतम हो गया है, और ये जो नो कांटेक्ट आप दोनों के बीच में आया है ना, ये डेफिनेटली यहाँ पे इस चीज की पूरी तरह से कि आप तो यहाँ पर बात करने के लिए तयार हो, ये भी तयार है, लिकिन ये अपने आपको जबड़ दस्ती रोक रहे हैं, ठीक है, तो इन से ना बेसिकली अपने आपको रोका नहीं जा रहा है, आपसे बिना बात करें, ये यहाँ पर एनर्जी में हैं, चलिए और दिख करने को लेकर साफ साफ दिखाई दे रही है, घाइड कीजे यूनिवर्स प्लिज रिवाईन, प्लीज आर्केंजर्स, बिस स्प्रेट गाइड कीजे, आखर tragic किस तरह के रियालाइजेशन और रियालाइजेशन शरीद्हे परसन को हो रहा है, इस रिच्तिक को लेकर जिर बताईए डिवाइन Strength and Nine of Swords तो यह है Leo and Gemini, Libra and Aquarius मिथन तुलाइन कुमबराशी Number 8 and Number 9 यह important दिख रहा है इस परसन को यह realization है viewers कि आप इनके लिए क्या हो आप वो इनसानों इनके लिए जो इन्हें मजबूत करते हो आप इन्हें support करते हो जब यह aggressive होते हैं जब यह गलट decision लेते हैं जब यह चीजों को बहुत ज़ादा aggression में देखते हैं तो वहाँ पर आप ही वो इनसान हो जो इन्हें प्यार से समालते हो आप बिना judge करें इन्हें गले लगाते हो इनके गुस्से को शांत करते हो या आप ही कही न कही उस situation को समाल लेते हो या एक तरह से बस इनके कंधे पर आपका हाथ होता है या एक ये भरोसा होता है कि आप इनके साथ हो तो वही अपने आप में इनके लिए sufficient यानि की परियाप्त होता है तो ये परसन इस चीज को no contact में होने के बाब जूद भी realize कर रहे है आप इनकी मजबूती थे जिसे इन्होंने कही न कही खो दिया ये कहे कर आपसे कि ये रिष्टा खतम हो गया भले यहाँ पर ये जो no contact हुआ है वो इस परसन की side से शुरूआ है लेकिन जो pain मिल रहा है ना तकलीफ मिल रही है इने भी कम नहीं मिल रही आपको तो definitely मिल रही है क्योंकि आपके मन में इस चीज की तकलीफ है कि भई मैंने इतना support कर आपनी side से जितना मैं दे सकती थी या दे सकता था ना मैंने दिया लेकिन बदले में मुझे ये मिलेगा आपको वो उमीद नहीं थी और वो चीजे आपको तोड़ रही है और इस इनसान को वो चीजे तोड़ रही है विवर्स जो इन्हें मिल रहा था वो अब नहीं मिल रहा जिसकी डेफिनिटी इनके लाइफ में बहुत जादा कमी है तो तो चीज जितना जादा इस परसंड को नो कॉंटीक में है लिवर्श उतना जादा इस परसंड की रातों की नीडे उडी पड़ी है उत्तरा जादा इस परसंड के मनका चैन का सुकून ओडा पड़ा है तो ऐसा यहाँ पे है ठकucionesटली यहां पी कुछ तो ऐसी बात तो क्लिक इस ने पिनाज्ट शुपा रहे हैं यह भी सफर कर रहे हैं आपकी दूरियों से ठिके अधर और चीजर को क्लारिफाइख की अधर बताईये इस आहिए इस मामली मेंस नो कॉंटेक्ट के दौरान मेरी विवस के पर संथ क्या फीलिंगस हैं वी व्युर्स को लेकर इस नेक्ष तो दिखो वीवर्स चांसेस दिख रहे हैं कि यहां पे सिर्फ नो कॉंटेक्टी नहीं हैं काफी लोगों के केस में तो ब्लॉक तक कर रखा है इस परसन ने क्योंकि एक वक्त पेस परसन के यह थोट थे यह इनकी सोच थी कि यह जितना ज्यादा आपको ब्लॉक करके आप इन तक पहुच नहीं पाओगे ठीक है मतलब आप क्योंकि जब इनकी तरफ पहुचने की कोशिश करते थे तो यह कहीं ना कहीं एमोशनली वे में कमजोर पर जाते थे तो यहां पर आपको तो ऐसा लग रहा है कि इन्होंने मुझे ब्लॉक कर रखा है विकॉस आफ उन पिकनेज भी हो उसे यह इस नौ कांटेक में फील करते हैं ठीक है और यह परसन यहां पर साफ साफ समझ पा रहे हैं कि यह भले आप से कितनी भी डिस्टंस मेंटेन कर ले कितना भी आपसे लड़ ले लेकिन इनका दिल सिर्फ और सिर्फ आपको चेस करता है आपको ढूंग आप ही के लिए फिलिंग्स रखता है, आप ही के लिए इनके दिल में इमोशन्स है, जिसे इन्होंने बहुत मुश्किल से कंट्रोल करके रख रखा है, बहुत मुश्किल से अपने इमोशन्स को इन्होंने समहाल कर रख रखा है, भले इन्होंने ब्लॉक कर रखा है, लेकिन यहां पे इस परसन ने आपको ढूलने में आप पे निगाई रखने में भी कोई कसर नहीं छोड़ रखी ऐसे भी मैं चांसे देख पा रही हूं ठीके मतलब आपसे यह पहारी तोर पर लड़ रहे हैं ऐसी पॉसिबिलिटीज दिख रही है लेकिन देखेगा यहां पे किंग आपसे जुड़े हूए हैं वो भी बहुत गहराई से जिसे यह एक्सप्रेस नहीं करना चाहते हैं पास्ट मेमोरी को क्लारिफाई कीजिए बताइए इस मामले में वीवर्स के परसन की फीलिंग्स क्या हैं यहां पे आपका आया है सेविन आप सोर्स एंड किंग और वैंस एरीश लियों सजिटेरियर्यस एंड जमिनाई लिब्रान अक्वेरियस मिथन दुलायन कुम्वर आशी 17 एंड 14 एंड 5 यानि की मई और जलाई मंद्ध लिगो ऐसे चांसे देख पारी हूं कि यहां पे ना डेफिनिटली एक वक पे जो बॉक अबे करा गया रिष्टे को फ रिष्टे से भागने वाले यह थे तो यहां पर ऐसा ओर रहा है इस नू कॉंटेक्ट के दौरान अब इस परसन के पास सिर्फ अच्छी यादे नहीं रह गई हैं जो आप से जुरी हैं इनके पास अब वो यादे भी हैं वो यादे भी उनमें शामिल हो गई हैं जिस पल मे इनना ने इस रिष्टे से वाक अवे करने का डिसीजन लिया ये रिष्टे से दबे पाओ गई प्योंकि इनना और ने की अगई शूतरी हैं मुझे ऐसे बी चांसेथ देख रहे हैं वह यह वाजि जिस भी परसन के लिए देख रहे हो न या तो यह अपने घर के जिसज़न रिष्टे से बॉक अवे करना उस पल में उस घरी में जरूरी समझा तीके और यही चीज़े और परसन अब no contact में सोचते हैं क्योंकि यही चीज तो इस परसन को अपनी feelings को अपने emotions को जो आपकी तरह बढ़ रहा है ना बार बार उसे control करने के लिए इन्हें रोग देती हैं मतलब इन्हें सम्हाल लेती हैं chances यह भी देख पा रही है उस person के उपर definitely किसी ने निगहाएं रख रखी हैं कि क्या यह person अपने जो भी इनके जम्मेदारियां हैं यह उसे सही से निभा रहे हैं या नहीं या उन जम्मेदारियों के प्रती इनका जो रोल है वो ही सही से चल रहा है या नहीं तो इसके भी को ब्लॉक करा कैसे यह आपकी जिंदगी से गए कैसे किस पल में नहीं यह डिसीजल लिया तो सभी चीजे अब इनसे जोड़ रही है जो इनको खुद को तोड़ रही है move on को clarify कीजिए बताइए इस मामने में वीवर्स के person is no contact में क्या सोच रहे हैं गाइड कीजिए five of cups and यह आगे आपका four of pentacles and the tower देखो उसके अलग भी वीवर्स के आया है the lovers and two of cups मतलब जो रिष्टा इन्हें strength दे रहा था जो रिष्टा इन्हें वो सब कुछ दे रहा था जो हर एक इंसान अपनी जिंदगी में चाहता है या चाहती है जिस रिष्टे को पाकर इन्हें हमेशे ऐसे feel हुआ कि इनके लिए blessings है जो universe ने, angels ने, loin angels ने इने दी जिस इन्सान को इस रिष्टे में balance मिल रहा था, जिस इन्सान को इस रिष्टे में stability मिल रही थी वो रिष्टा तूटने के बाद आकि कौन सा वो इन्सान होगा जिसका दिल यहाँ पर तूटकर नहीं बिखरेगा तो कुछ ऐसा ही इनके साथ हो रहा है ठीके तो और यहाँ पर इस परसन के इतना एहसास करने के बाद भी ना बोले के पीछे की वज़ा यह खोदी है क्योंकि इन्होंने ही तो यह यहाँ पर decision लिया यही तो यहाँ से walk away करके गए यहाँ पर भी यह chances दिख रहे हैं कि टॉरस वर्गोईन के अप्रिकाउन व्रिशप कन्यान मकर राशी है यहाँ पर भी यह चीज़े दिख रहे हैं कि भले यह आपसे दूर हो गए हैं लेकिन यह बस एक शरीर बनकर रह गए हैं क्योंकि सोल तो इनकी आपसे जुड़ी हुई है सोल दिल तो इनका आपके पास है आपसे जुड़ी हुई हर एक याद को इस परसन ने समेट कर रख रखा है जो यादे कभी इने खुशी देती हैं तो कभी इने दर्द भी दे रही हैं ठीके इनके साथ तो अब यह चीज़े हो रही हैं कि जितना ज़ины आल्टीमेटली रिष्टे में आपकी तरफ हामी भर देंगे, बर जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ यहां पे हो नहीं हो नहीं हो तक तयार नहीं हो पा इससी रीजन की वजए से उन्हें नाचा कर यह बिल्कुल बखेर कर रख दीयें चली यह देखते हैं कि क्या आप दोनों का यह जो भी connection है, इसका कोई future है यह नहीं है मुझे गाइड कीजे बताईए सोल सेटिसफेक्शन देको बेसिकली आप दोनों का ये कनेक्शन ऐसा है कि अगर आप दोनों एक दूसरे से अलग रहोगे तो आप दोनों की सोल सेटिसफाई नहीं हो पाएगी चाहे आप हो या ये हूँ आपको भी कई बार ऐसा लगता होगा भले आप अपनी काम में कितना भी बिज़े हो लेकिन एक अधूरापन आपको अपनी एनर्जी में महसूस होता होगा सेव इनके साथ भी यही चीजे चल रही हैं जो हमने परी भी है तो आप दोनों जब तक नहीं मिलोगे आपकी सोल को यहाँ पर सैटिसफेक्शन नहीं मिलेगा और यहाँ पर आप दोनों का मिलना ज़रूरी भी है और आप मिलोगे भी ऐसे मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉलिड में चांसे दिख रहे हैं ठीक है बहुत सारे कार्ट्स हैं इंट्यूशन लिसन टू यार इंट्यूशन इनर विज्डम आपसे बोला जा रहे हैं आपकी इंट्यूशन क्या कहती है आपकी इंट्यूशन क्या कहती है आपसे कि यह रिष्टा आपका है यह परसन आपका है या आपकी अब intuition भी आपसे ही कहने लगी है कि नहीं आप इसमें कुछ नहीं होना तो अपनी intuition को follow करो क्योंकि आपके intuition ही आपके दर्वाजे खोलेगी जिस भी तरफ आपके intuition आपको लेकर जा रही है ना viewers समझ लीजे वही आपकी destiny है वही आपका दर्वाजा है जो आपको मंचिल तक लेकर जाएगी तो यह आपसे बोला जा रहा है और देखो हर किसी की intuition अलग-अलग तरह से उन्हें बोल रही होगी काफी लोगों का यह होता है कि हम समझ नहीं पात है कि हमारी intuition क्या बोल रही है दिल क्या बोल रहा है मन क्या बोल रहा है देखो आप अपने काम में बीजी हो लेकिन all of sudden आपके mind में कोई ऐसा thought आ रहा है जो आप कहीं पर भी सोच नहीं रहे हो आप जस्त अपने work पे focused हो लेकिन still वो thought आपके मन में आया that is your intuition वो all of sudden आया और उसको feel करके आपको बहुत अच्छा लगा आपको बहुत positive feel हुआ आपका मन आपकी soul वहां पर satisfy हुई कि हाँ चलो यह चीजे सही है यह मुझे सही रास्ता लग रहा है वही आपके intuition है और आपको उसी को follow करना है उसी को ध्यान में रखना है उसी को manifest करना है ऐसा आपके लिए बोला जा रहा है ठीके viewers तो यह थी reading I hope मैं इस reading के माधियम से आपको थोई बहुत जानकारी दे पाई हूँ आप अपने आपको connect कर पाए हूँ अगर आपको reading के माधियम से चानकारी मिलती है आप connect कर पा रही है और आपने अभी तक लाइक नहीं करा तो जल्दी सिक लाइक कर दीजेगा और claim जरूर से कीजेगा और आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe करके बैल आइकन को प्रेस जरूर से करके जाएगा viewers ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊ तो उसकी notification आपके पास जरूर से पहुचे आज के लिए बस इतना ही मिलती हूं next reading में okay bye bye